Good morning friends, welcome to my channel EDWIN WING and JKPSC की तरफ से आपको पता है लगातार दो रिक्रूटमेंट जो हैं जून या जुलाई में जो है उसके एग्ज़ाम हुए थे। I think exact date जो है मुझे याद नहीं है। तो प्रोसिक्यूटिंग ऑफिसर्स के एग्ज़ाम हुए थे और साथ ही साथ असिस्टेंट रजिस्टर ASSISTANT ENGINEER के एग्ज़ाम जो थे Jal Shakti department and public work department में कुछ पोस्टें जो हैं उसके लिए एडवर्टाइज हुई थी, जिसका रिजल्ट भी जो है सेम सेम डे पर ही दोनों का आ गया था। और उसके बाद प्रोसिक्यूटिंग ऑफिसर जो है उसका मेंस होना था एंड जो ASSISTANT ENGINEER हैं उनका मेंस नहीं होना था, उनका डायरेक्ट जो है वो वाइवा होना था। तो प्रोसिक्यूटिंग ऑफिसर के मेंस की डेट भी आ चुकी है, उसकी डेट शीट भी आ चुकी है, लेकिन काफ़ी देर से असिस्टेंट इंजीनियरिंग जो ASSISTANT ENGINEER जो क्वालिफाई हुए थे, जिनका प्री क्वालिफाई हुआ था, उनकी interview की डेट जो है वो दो तीन महीने हो गए थे, अभी तक नहीं आ रही थी। लेकिन फाइनली Jkpsc की तरफ से जो है इन असिस्टेंट इंजीनियर्स के लिए जो interview का टाइम है, डेट और शेड्यूल जो है वो जो है फिक्स कर दी गई है एंड उसी को लेकर जो है नोटिफिकेशन जो है रात को Jkpsc की साइट पर आ चुका है। तो आइए देखते हैं नोटिफिकेशन और कितने बच्चे जो है interview के लिए आए हैं एंड कब से interview स्टार्ट हो रहे हैं, कहाँ पर आपके interview होंगे, सारा हम देखेंगे नोटिफिकेशन में। तो यहाँ पर ये interview का नोटिफिकेशन मेरी, मेरे पास जो है यहाँ पर अवेलेबल है। यहाँ पर आप सब्जेक्ट जो वो देख सकते हैं कि interview for the post of assistant engineering civils में थी, Civil की पोस्टिंग जो थी jal shakti डिपार्टमेंट में थी कुछ, और दूसरी कुछ जो थी वो public work department department में थी। कंबाइन करके ही इसका एक ही एग्ज़ाम लिया गया था। तो रात को ही जो है ये नोटिफिकेशन आया है, अगर आप देख सकते हैं यहाँ पर डेट जो है एंड interview जो है आपके यहाँ पर इंटरव्यूज़ जो हैं बच्चों के वो क्विक टाइम में स्टार्ट हो रहे हैं। आज दो तारीख है एंड आपको सिर्फ बारह तेरह दिन ही दिए गए हैं और सोलह दिसंबर को जो है पहले बैच का interview जो है असिस्टेंट इंजीनियरिंग के पोस्ट के लिए वो रख दिया गया है। और पहले दिन अगर आप देखोगे तो लगभग चौदह बंदे हैं जिनका सोलह दिसंबर को जो है interview शेड्यूल्ड किया गया है। ठीक है, तो पहले सोलह बंदे जो हैं इनका interview जो है सोलह तारीख को शेड्यूल किया गया है। और वेन्यू जो है सभी बच्चों का वेन्यू जो है, चाहे वो कश्मीर से ताल्लुकात रखते हों, चाहे वो जम्मू डिवीज़न से ताल्लुकात रखते हों, सबका interview जो है वो जम्मू के जो Jkpsc का हेड ऑफिस है जो बख्शी नगर रेशम घर कॉलोनी में है, सबका interview जो है वो वहीं पर होने वाला है। क्योंकि अब सेक्रेटरीट जो है, ऑफिस जो हैं वो जम्मू की तरफ मूव कर गए हैं। बोर्ड जो है पीएससी का जो बोर्ड है चेयरमैन एंड अदर मेंबर का, वो भी अब जम्मू के जम्मू डिवीज़न के ही हेडक्वार्टर में जो है वो रिसाइड कर रहा है। तो इसलिए आपके सबके इंटरव्यूज़ जो है वो जम्मू के ही हेडक्वार्टर में होने वाले हैं। ठीक है, इसी तरह अगर आप देखोगे तो सत्रह तारीख को भी कुछ बच्चों के जो है interview शेड्यूल्ड हैं, वो भी सेम Jkpsc के जम्मू के हेड ऑफिस में होने वाले हैं। Then अठारह तारीख को भी इंटरव्यूज़ हैं, अगर आप देख सकते हैं तो अपना अपना रोल नंबर आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। उसके बाद उन्नीस को जो है वो रेस्ट है एंड बीस को फिर जो है अगले बच्चों के कुछ interview हैं, इक्कीस को भी interview रखे गए हैं। एंड अगर आप देखोगे आगे बाईस को भी interview हैं, तेईस को भी इंटरव्यूज़ हैं एंड चौबीस को भी interview हैं।
चौबीस के बाद जो है पच्चीस एंड छब्बीस को कुछ छुट्टियाँ आ रही हैं। देन नेक्स्ट जो है वो आपके सत्ताईस दिसंबर एंड अट्ठाईस दिसंबर को आपकी थिंक आला अट्ठाईस को आपके आखिरी बैच के जो है interview होंगे और वो भी जम्मू के ही हेडक्वार्टर में होंगे, ठीक है। तो आखिर में जो है ये चीज़ एक लिखी गई है यहाँ पर आपको लाना क्या क्या है interview में। तो आ, सबसे पहले तो आपकी सिलेक्शन जो है ये एक प्रोविजनल सिलेक्शन है। जब तक आपका interview होकर फाइनल मेरिट लिस्ट नहीं बन सक जाती तब तक आप ये नहीं कह सकते कि मेरा प्री क्वालिफाई हो गया है तो मेरा लास्ट में नाम क्यों नहीं आया, ठीक है। तो उसके बाद डॉक्यूमेंट्स जो आपके उनकी वेरिफिकेशन जो है अगर आप पहले भी जमा करवा चुके हैं लेकिन अब फिर से आपकी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगी। और एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि जब interview के लिए आप जाओगे तो वहाँ पर आपको ओरिजिनल सर्टिफिकेट्स जो हैं आपकी वो सारे ले जाने हैं और आपके interview से पहले जो हैं आपके डॉक्यूमेंट्स जो हैं वो वेरीफाइड होंगे, ठीक है। ओरिजिनल भी लेकर जाने हैं और दूसरे आपको साथ आपको हार्ड कॉपी जो है ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म की वो भी लेकर जानी है, ठीक है। तो ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म आप अपनी आईडी खोल सकते हैं, वहाँ पर आपको अपना एप्लीकेशन फॉर्म मिल जाएगा, वहाँ से आप उसकी हार्ड कॉपी डाउनलोड कर दीजिए। साथ में आप फोटोकॉपी भी रखिएगा बाकी डॉक्यूमेंट्स की और ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स जो हैं वो भी साथ रखिएगा। तो बाकी आप अपनी अपनी interview की डेट जो है यहाँ से देख सकते हैं और अकॉर्डिंगली जो है वो अपना जर्नी वगैरह जो है प्लान कर सकते हैं और तैयारी जो है अपने interview की वो आप आपसे स्टार्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो सीरियस एस्पिरेंट्स जो हैं वो तो उन्होंने तो I think तैयारी स्टार्ट करी ही होगी, जो नहीं भी कर पाए किसी वजह से ढीले हो गए थे, अब वो अपनी तैयारी स्टार्ट कर सकते हैं। जिनका आखिरी में है अट्ठाईस को उनके पास तो बड़ा टाइम है, जिनका सोलह को है तो उनके पास ज़रूर कम टाइम है, लेकिन जितना टाइम आप यूटिलाइज़ कीजिए, बाकी जो है ऊपर वाले पर छोड़ दीजिए। ऑल द बेस्ट आप सबको एंड मुबारकबाद जिनका भी प्री हुआ है एंड आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं आगे आपके आने वाले interview के लिए।